उनका ये था कि बुजुर्ग हमारी हैं, चाहे मारे चाहे रखे, हमारी मर्जी, कोई और नहीं कोई इसमें कोई दखल दे, जो दखल देगा हम उसको मारेंगे। चूँकि ये इनकी सेवा करती थी इसीलिए इनके बच्चे को उस पर टारगेट पे लिया गया था। उनका ये है कि पाँच साल सात साल में मैं छूट के आऊँगा, फिर किसी और को मारूंगा जो मुझे टॉर्चर करेगा, जो मुझे भला बुरा बोलेगा। शायद मैं आपको इंटरव्यू दे रहा हूँ, हो सकता है अगला नंबर मेरा हो जाए।
सही बात यही है कि वो एक दबंग प्रकृति के आदमी है सर। शिक्षा तो ज़रूर उन लोगों के पास थी, लेकिन संस्कार नाम की चीज़ बिल्कुल नहीं थी। एक बुजुर्ग की पटदारी या परिवार या अगल बगल के किसी बुजुर्ग की सेवा करना अगर इतना बड़ा पाप है तो बताइए देहात में यहाँ से कहाँ कहाँ लंगर चल रहा है, यहाँ कोई किसी को दरवाजे पर आने पर कोई भूखे प्यासे को पानी न दे। यही हमारा हिंदू, यही हिंदू सनातन हमारा यही समझाता है।
बिल्कुल, ये ये तो शुभम के साथ ऐसा हुआ है तो ये किस तरीके से हुआ? कई बातें सुनने में आ रही है जमीनी विवाद, लेकिन हकीकत क्या है?
नहीं, ज़मीनी विवाद कोई नहीं है।
हाँ।
विवाद बस यही है कि वो अपनी दादी और बाबा की इज्जत लोग नहीं करते थे, खिलाते पिलाते नहीं थे लोग, उल्टा उन पे हाथ उठाते थे। तो वो जब मतलब मारते थे उनको, दादी को अपने, तो वो भाग के यहाँ आती थी या फिर सामने मेरे घर जाती थी। तो यहाँ आती थी तो ये लोग बस शरण दे देते थे, भोजन दे देते थे, कपड़ा लत्ता, लैट्रिन बाथरूम, कप, नहाने की व्यवस्था दे देते थे। और यही उनको चुभता था कि अगर हम इनको मार रहे हैं तो ये क्यों जा रही हैं वहाँ पे, और जा भी रही हैं तो वो लोग क्यों नहीं अपने घर से भगा दे रहे हैं, क्यों उनको रख के और खिला पिला रहे हैं, क्यों उनको आसरा दे रहे हैं। उन लोगों का ये था कि हम लोग इनको टॉर्चर करके इतना मारा जाए कि ये टॉर्चर ही मतलब अंदर ही अंदर ये इनकी मतलब ऐसा हो जाए कि आ, मारने से ही डेथ हो जाए और ये डेथ हो जाए, इनकी प्रॉपर्टी सब हमको मिल जाए। और ये कहीं और जा रही हैं, ये बातें खोल रही हैं, सबसे कह रही हैं कि ये हमको मार रहे हैं, पीट रहे हैं, हमारा समाज में नाम ख़राब कर रही हैं।
मतलब बुजुर्ग की सेवा करने के लिए बगल की थी तो बुजुर्ग थी तो आ जाती थी, तो उसको लेके ये मामला है।
हाँ, बस उसी को लेके है। उनका ये था कि बुजुर्ग हमारी हैं, चाहे मारे चाहे रखे, हमारी मर्जी, कोई और नहीं कोई इसमें कोई दखल दे, जो दखल देगा हम उसको मारेंगे। चूँकि ये इनकी सेवा करती थी इसीलिए इनके बच्चे को उस पर टारगेट पे लिया गया था। और काफ़ी दिनों से उस पर मतलब आ, मतलब उनको धमकी भी दी जा रही थी कि अब मार देंगे तब मार देंगे। तो गांव में था तो ये होता था कि भाई वैसे कह रहा है, द्वेष में आके कोई कह रहा है, कोई कत्ल थोड़ा ना कर देगा। लेकिन उन्होंने बस कर ही दिया।
अच्छा, ये ये लोग जो है आपके बगल के जो इनको मारे हैं शुभम को, तो ये कैसे लोग हैं? जैसे लोग आपके बता रहे हैं कि जो है तलवार मिला, सत्रह मोबाइल मिला, तो ये किस तरीके के लोग थे ये?
जी बिल्कुल सही बात है, ये सब कुछ मिला है और ये लोग कहीं किसी के साथ उठना बैठना नहीं होता था। और इनकी तो जांच होनी चाहिए कि ये कैसे हैं, इनके फ़ोन डिटेल, कॉल डिटेल से पता चलेगी ही कि क्या है।
तो इस तर, इस तरीके की जो है मोबाइल घर में सत्रह पकड़ी जाए, तलवार पकड़ा जाए, हथियार पकड़ा जाए, तो पुलिस को क्या कहेंगे? इस तरीके का जो है संरक्षण मिल रहा था कि क्या कहेंगे?
इनकी नहीं नहीं, पुलिस का संरक्षण तो मैं नहीं कह पाऊँगा, लेकिन इनकी जांच होनी चाहिए। मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये कुछ गलत काम भी करते थे, चोरी छिनैती जो भी हो सकता है, जहां तक कयास लगाया जा सकता है मैक्सिमम जो सोच सकते हैं हम, वो कर सकते हैं, वो लोग कर भी रहे होंगे। अब इसके लिए जांच जरूरी है।
बिल्कुल। क्या उम्मीद कर रहे हैं पुलिस से?
उम्मीद क्या है सर, मान लीजिए वो तो लड़का चला गया, अब वो तो कोई वापस करेगा नहीं, लेकिन बात यह है कि अभी वो लोग कत्ल करके गए भी हैं, हत्या करके गए हैं, लेकिन उसका उनको कोई मलाल नहीं है। और फिर उनका ये है कि पाँच साल सात साल में मैं छूट के आऊँगा, फिर किसी और को मारूंगा जो मुझे टॉर्चर करेगा, जो मुझे भला बुरा बोलेगा। शायद मैं आपको इंटरव्यू दे रहा हूँ, हो सकता है अगला नंबर मेरा हो जाए।
नहीं, ये देखिए इस तरीके की दहशत है इस गांव में कि भैया इंटरव्यू तो दे रहे हैं लेकिन कह रहे हैं कि अगला कहीं निशाना मेरा ना बन जाए। तो इस तरीके की बात है और ऐसी अगर जो बात है तो इसको पु-, प्रशासन को, पुलिस प्रशासन को जो है संज्ञान में लेना चाहिए, अगली कोई घटना ना हो, इसके लिए मैं पुलिस से गुहार लगाऊंगा। एक और चाचा है, मैं बात करूंगा। अ, क्या कहेंगे चाचा इस घटना को?
क्या कहें, क्या आप जानना चाहते हैं?
हम्म, जानना चाहते हैं कि इसकी हकीकत क्या थी।
हकीकत जो लड़का बताया अविनाश कुमार राव ने वो सही है, और सही बात यही है कि वो एक दबंग प्रकृति के आदमी है सर।
जी। हम्म, हम्म,
शिक्षा तो ज़रूर उन लोगों के पास थी, लेकिन संस्कार नाम की चीज़ बिल्कुल नहीं थी।
हम्म, हम्म,
उसका कारण वही था कि मेन जो व्यवस्था बिगड़ी है, एक बुजुर्ग की पटदारी या परिवार या अगल बगल के किसी बुजुर्ग की सेवा करना अगर इतना बड़ा पाप है तो बताइए देहात में यहाँ से कहाँ कहाँ लंगर चल रहा है, यहाँ कोई किसी को दरवाजे पर आने पर कोई भूखे प्यासे को पानी न दे।
हम्म, हम्म।
यही हमारा हिंदू, यही हिंदू सनातन हमारा यही समझाता है,
ये तो ये नहीं, बि- बिल्कुल ये ये तो ये तो गांव का प्यार है और एक संस्कार है कि अगल बग, अगल बगल कोई खाने बिना मन रहा है तो लोग खिलाते हैं।
खिलाते हैं।
हाँ, हाँ,
यही काम इसने किया है और उसकी, उसका सज़ा इतना बड़ा इसको मिल गया कि परिवार ही डूब गया, जिसका इकलौता लड़का और आज ही मतलब जिसकी शादी तक नहीं हुई,
हम्म, हम्म,
परिवार का चिराग ही खत्म हो गया।
खत्म हो गया। ये <clears throat> घटना बहुत निंदनीय है, क्या कहेंगे?
सबसे बड़ी बात एक और है कि वो टारगेट बना के रखे हैं सब, और हमको लग रहा है कि वो कहीं न कहीं क्रिमिनल पार्टी से मिले हुए हैं, इसलिए कि तीन के बाद चौथा भी साथ में है और उनका कहीं न कहीं लिंक है, जिसके नाते वो सब इतना मन बढ़ई कर रहे हैं।
हम्म, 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 मतलब गैंग है।
गैंग है।
बिल्कुल। ये जो है बखरा गांव है और गौरी बाजार का गांव है, गांव है और कुछ चैनलों पे ज़मीनी विवाद को लेके जो है न्यूज़ चल रहे थे, लेकिन इन लोगों ने जो है घर के परिवार और रिलेशन और घर के लोग जो है उसका खंडन किए हैं। हाँ,
किस जगह पर ज़मीनी विवाद है वो चैनल वाले या फोर्स या जो भी हो, यहाँ आके स्पष्ट करें ना कहाँ ज़मीनी विवाद है।
हाँ, हम्म, बिल्कुल, मैं वही, वही जानने के लिए हकीकत आया हूँ।
नहीं, खसरा खतियौनी आपके पास है, डीएम एसडीएम तहसीलदार के पास न है, उनका खाता कहाँ है, इनका खाता कहाँ है, इनका चक कहाँ है, उनका चक कहाँ है, दरवाजे पर कोई भीड़ नहीं है, रास्ता निकला हुआ है, कहाँ से ज़मीनी विवाद हो गया?
हम्म, जी,
न वो हमारे पटीदार हैं,
जी। तो ये हकीकत है कि यहाँ कोई ज़मीनी विवाद नहीं था।
जमीनी विवाद नहीं है, उसको अगर लोग डाल रहे हैं तो मतलब कहीं ना कहीं आप उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं।
हाँ। हाँ। बिल्कुल। तो ये यहाँ मैंने ग्राउंड जीरो ग्राउंड से रिपोर्ट की और यहाँ कोई ज़मीनी विवाद नहीं है। ये शुभम राव का घर है। अभी मैं नेक्स्ट वीडियो में जो है उनके पिताजी और मम्मी से और जो भी घर की महिलाएं हैं मैं उनसे भी बात करता हूँ। आप वीडियो में बने रहिए।